Good evening guys. Guys आपका हमारे Affinity Bull के यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। गाइस आज की जो वीडियो होने वाली है वो डेली स्टॉक Technical Analysis पे होने वाली है और जो स्टॉक को हम एनालाइज करने वाले हैं वो है India Bulls Housing Finance। तो चलिए गाइस हम अपनी चार्ट स्क्रीन पे चलते हैं। गाइस आप देख सकते हैं स्क्रीन पे ये India Bulls Housing Finance का चार्ट ओपन है 15 मिनट टाइम फ्रेम पे। Guys India Bulls Housing Finance को एनालाइज करने से पहले, इसकी Technical Analysis करने से पहले, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel, press the bell icon, ताकि आप नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो और नेक्स्ट छोटी छोटी वीडियो हम डेली Technical Analysis वीडियो डालते हैं वो आप बिल्कुल भी मिस ना करें। तो चलिए गाइस हम स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं जो आज की जो क्लोजिंग मिली है India Bulls Housing Finance को वो मिली है two hundred thirty six rupees thirty पैसे की। तो गाइस मैं अगर वहीं बात करूं कि आने वाले दिनों में इसमें कौन से टारगेट होने चाहिए, कौन सा एसएल इसमें हमें देखने को मिल सकता है, या कह सकते हैं कि इसमें क्या हमारा टारगेट होना चाहिए, तो इस वीडियो में हम वो सब डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारी स्क्रीन पे जो 15 मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट ओपन है, अगर वहीं मैं एक ट्रेंड लाइन यानी रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन की बात करूं तो आप ये देख सकते हैं इसने एक रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट किया हुआ है। आप देख सकते हैं कैसी ये रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है को उसको ब्रेकआउट नहीं कर पा रहे हैं। और वहीं अगर मैं बात करूं और जो अभी रिसेंटली इसका प्राइस जो आज डे की क्लोजिंग मिली है वो एक अच्छे खासे सपोर्ट पे मिली है, तो मैं वो सपोर्ट भी ड्रॉ करता हूं आपके लिए, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो वैसे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि India Bulls Housing Finance को इस लेवल पे, ये जो लेवल है यहाँ पे अच्छा खासा सपोर्ट भी मिल रहा है गाइस। आप देख सकते हैं यहाँ पे मार्केट ने रिटेस्ट करा, जब ये डाउन में था, इस सपोर्ट ट्रेंड लाइन के नीचे था, तो यहाँ पे मार्केट को रेजिस्टेंस मिल रहा था, तब ये रेजिस्टेंस का काम कर रही थी ये सब लाइन। तो आप देख सकते हैं जैसे इसने फिर ब्रेक और नीचे की तरफ उसको ब्रेकआउट अप की तरफ नहीं दे पाया, बिकॉज आप आरएसआई में देख सकते हैं यहाँ पे ओवरबॉट में चला गया था स्टॉक, तो हमें एक अच्छा खासा ब्रेकआउट मतलब एक अच्छा खासी गिरावट भी देखने को मिली। अगेन फिर मार्केट ने इस लेवल पे यानी 30 के लेवल पे आके या 40 के लेवल पे आके आरएसआई ने रिट्रीव करा अपने आप को, तो स्टॉक ने रिट्रीव करा। तो आप देख सकते हैं जो सेकंड हमारा जो सपोर्ट था, जो हमारा सेकंड सपोर्ट है मीन्स वही सपोर्ट था, नेक्स्ट टाइम जो सेकंड टाइम उसने अगेन उस पर जाके रिस्पेक्ट करा, फिर अगेन हमें एक डाउनफॉल देखने को मिला, उसको ब्रेकआउट नहीं कर पाया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी ब्रेकआउट नहीं मिला, सेकंड यहाँ पे नहीं मिला और थर्ड इस लेवल पे नहीं मिला। और अब जैसे देख सकते हैं यहाँ पे जो फोर्थ हमें ब्रेकआउट मिला तो हमें एक अच्छा खासा अप ट्रेंड भी देखने को मिला और वहां पे सस्टेन नहीं करा, तो हमें एक वापस जो ये जो हमारा रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन थी, सॉरी जो हमारे पहले सपोर्ट ट्रेंड लाइन थी, जैसे ही इसने ब्रेकआउट किया जो अब ये हमारी सपोर्ट ट्रेंड लाइन बन गई, बिकॉज ऑफ यहाँ पे जो इनको अच्छा खासा रेजिस्टेंस का सपोर्ट रेजिस्टेंस का सपोर्ट मिल रहा था। तो जैसे ही इसने इसको इस लेवल पे ब्रेकआउट मिला तो हमें ये सपोर्ट ट्रेंड लाइन बन गई, यानी ये हमारा सपोर्ट ट्रेंड लाइन हो गया। जैसे इसने इस पे यहाँ पे देखिए कंसोलिडेशन फेज चला, मैं अगेन बता रहा हूँ गाइस, आप देख सकते हैं इस लेवल पे 15 मिनट्स में यहाँ पे कंसोलिडेशन फेज मिला, यानी यहाँ पे बायर एक्यूमुलेट हुए, यहाँ पे बायर की पोजीशन क्रिएट हुई। जैसे इस लेवल में आपने देखा ये जो वाली आप विक देख सकते हैं, कैंडल सॉरी कैंडल देख, वॉल्यूम देख सकते हैं और कैंडल देख सकते हैं। यहाँ पे कैंडल तो यानी प्राइस तो बढ़ा, बट आप देख सकते हैं नीचे वॉल्यूम भी बढ़ा। दैट इज वाई यहाँ पे अच्छा खासा हमें एक अप ट्रेंड देखने को मिला। तो सेम पैटर्न अभी भी इसमें यही है कि जो जो प्रीवियस सपोर्ट मिल रहा है इस स्टॉक को, वही मैं बात कर रहा हूँ गाइस। आप देख सकते हैं इसने इस ट्रेंड लाइन को भी रिस्पेक्ट करा है, वहीं पे सस्टेन कर रहा है, ऊपर जाके उसको रिस्पेक्ट करता है, टच करके मीन नीचे आ जाता है, उसको ब्रेकआउट नहीं कर पा रहा है। क्योंकि वहीं मैं बात करूँ जो रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है और जो हॉरिजॉन्टल हमारे पास सपोर्ट है उसमें गैप बहुत ज़्यादा है। जैसे ही ये गैप फिल हो जाएगा, आप देख सकते हैं इस लेवल पे ये गैप फिल हो गया, यानी ये जो छोटा सा फेज बचा। तो गाइस आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैं आपको क्लियर करता हूँ, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं जो इस स्टॉक को पहला इस लेवल पे रेजिस्टेंस मिल रहा था, उसने देखिए गाइस जैसे इसको ब्रेकआउट मिला, इसमें अगेन अच्छी खासी तेजी देखने को मिली। जब इसमें डाउनफॉल आया उस मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं आरएसआई ओवरबॉट में गई। जैसे ओवरबॉट में गई तो हमें एक यहाँ पे एक करेक्शन देखने को मिली। जैसी इस लेवल पे हमें करेक्शन देखने को मिली और जो प्रीवियस हमारे पास जो सपोर्ट लेवल बन चुका था उस उधरी से मार्केट ने अगेन रिट्रीव करा, मतलब अप ट्रेंड की तरफ गया, बट उसने रेजिस्टेंस जो रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन थी उसको ब्रेकआउट नहीं कर पाया। फिर वहीं से हमें एक और डाउनफॉल देखने को मिला। कहाँ तक देखने को मिला, जो एक सपोर्ट ट्रेंड लाइन बनी हुई थी, यानी हॉरिजॉन्टल सपोर्ट ट्रेंड लाइन पे उसने वहां पे जाके हॉल्ट लिया, मतलब रुका। वहां पे एक्यूमुलेशन फेज इस लेवल पे आप देख सकते हैं, मैं स्क्रीन को बड़ा करता हूँ, आप इस लेवल पे देख सकते हैं एक्यूमुलेशन फेज चला। फिर अगेन इस स्टॉक ने अप ट्रेंड पकड़ा, बट उस रेजिस्टेंस लेवल को, रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट नहीं कर पाया, क्योंकि ये जो फेज था इसमें गैप फिल होना बहुत बाकी था। आप वहीं पे देख सकते हैं जैसे ही इसने इस ट्रेंड लाइन यानी इस सपोर्ट लाइन को ब्रेकआउट करा, हॉरिजॉन्टल सपोर्ट लाइन को ब्रेकआउट करा, तो हमें जो नेक्स्ट मेजर, मैं वही कह जो हमें नेक्स्ट मेजर सपोर्ट मिलना चाहिए था वो ये लेवल था। आप यहीं से दोबारा देख सकते हैं, दोबारा हमें अच्छी खासी दोबारा तेजी देखने को मिली। वहीं पे जाके मार्केट ने यानी इस स्टॉक ने India bull housing finance ने हॉल्ट लिया, जो कि था आ, ये हमारे रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन पे। फिर जैसे इसने इसको ब्रेकआउट नहीं कर पाया, फिर हमें अगेन आज की डे में यानी जो आज की क्लोजिंग मिली है वो मिली है two hundred thirty six rupees ten पैसे की, और वो भी हमारे सपोर्ट पे मिली है। तो दैट मीन्स कि हमें यहाँ पे अपनी पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं और वेट करते हैं। अगर ट्रेंड लाइन जो हमारा पहला जो टारगेट होना चाहिए तो वो भी मैं इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। चलिए गाइस मैं वो मार्क कर देता हूँ जो हमारा पहला टारगेट होना चाहिए। मैं एक सेकेंड मैं प्राइस लेवल लगा देता हूँ ताकि हमें क्लियर रहेगा। तो गाइस जो हमारा पहला टारगेट होना चाहिए वो होना चाहिए थर्टी नाइन रुपीज़ के अराउंड। अगर इस सॉरी जो हमारा पहला टारगेट होना चाहिए वो थर्टी नाइन रुपीज़ के अराउंड होना चाहिए, ताकि जो पहला टारगेट हम बुक करेंगे वो ट्रेंड लाइन के ऊपर होना चाहिए। यानी जैसे इसने ट्रेंड लाइन के ऊपर आता है तो हम पहले बुक कर लें, या तो हम वेट कर सकते हैं। अगर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट मिलता है, जो हमारा पहला यानी सेकंड टारगेट होना चाहिए गाइस वो होना चाहिए फोर्टी टू रुपीज़ का, और जो हमें आने वाले दिनों में टारगेट मिलना चाहिए वो मिलना चाहिए फिफ्टी थ्री रुपीज़ के अराउंड। अगर मैं वहीं एक हॉरिजॉन्टल लाइन यानी एक जो हमें अनदर टारगेट मिलना चाहिए वो मिलना चाहिए जो हमारा तीसरा या कह सकते हैं हमें जो टारगेट देखने को मिल सकता है आने वाले डेज में, यानी आने वाले कपल ऑफ वीक्स में, नेक्स्ट वीक में हमें जो टारगेट मिलना चाहिए वो टू फिफ्टी थ्री रुपीज़ के अराउंड मिलना चाहिए। अगर मार्केट ने इस लेवल को ब्रेकआउट करता है तो हमें आने वाले टाइम पे और भी अच्छे नए टारगेट देखने को मिल सकते हैं, यानी कह सकते हैं आने वाले टाइम पे हमें और नए लेवल देखने को मिल सकते हैं India Bulls Housing Finance में। तो ये थी गाइस Swing Trading की स्ट्रेटेजी। और जो अगर मैं बात करूंगा इसके हमारा एसएल क्या होना चाहिए, तो जो हमारा एसएल होना चाहिए गाइस, जैसे इस, इस स्टॉक ने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट किया, जो कि मैं इसको रेड में प्रिंट कर देता हूँ, जैसे इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट मिला तो यहाँ पे हमारा एसएल होना चाहिए जो कि होना चाहिए थर्टी फोर रुपीज़ के अराउंड। तो गाइस ये मैं अगेन बता रहा हूँ, ये हमारा एसएल होना चाहिए। और पहला जो हमें टारगेट होना चाहिए वो होना चाहिए two hundred thirty eight, thirty nine rupees के अराउंड। और जो हमारे सेकंड टारगेट होना चाहिए वो forty three, two hundred forty three के अराउंड होना चाहिए। और जो हमें अच्छा खासा टारगेट मिलना चाहिए यानी वो मिलना चाहिए टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री रुपीज़ के अराउंड। अगर मार्केट इस लेवल को भी ब्रेकआउट करती है, मीन्स ये स्टॉक जो इस लेवल को भी ब्रेकआउट मिलता है, तो हमें आने वाले दिनों में यानी आने वाले महीनों में या कमिंग मंथ्स में हमें इसमें थ्री हंड्रेड के भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो गाइस आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैंने आपके लिए already target one, target two, target three mention कर दिए हैं कि हमारा आने वाले दिनों में कौन से टारगेट होने चाहिए। तो आप इन लेवल का ध्यान रखें, इसमें अपनी बाइंग की पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं विथ स्ट्रिक्ट Stop Loss. जैसे हमें ये सपोर्ट हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट मिलता है, यानी स्टॉक ये जो हमारा India Bulls Housing Finance है इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट दे देता है, तो हमें एग्जिट ले लेना है मार्केट मतलब इस स्टॉक से। और वहीं अगर इसने इस, इस पे सस्टेन करते हैं, यहाँ पे कंसोलिडेशन फेज चलता है, देन हमें डेफिनेटली है कि आने वाले दिनों में यानी एक दो दिन के अंदर हमें यहाँ पे ये जो रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है उसमें ब्रेकआउट होता हुआ दिखेगा और एक हमें अच्छी खासी तेजी देखने को मिल सकती है स्टॉक में।
तो गाइस ये थी India Bulls Housing Finance में क्विक Technical Analysis कह सकते हैं ये Swing Trading Strategy के ऊपर एक छोटी सी हमने वीडियो बनाई है आपके लिए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो please like share and comment. Guys आप हमें अपनी क्वेरी को कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं, हमें सोशल मीडिया पे डीएम कर सकते हैं। गाइस आप हमें ट्विटर हैंडल, Telegram और Instagram पे फॉलो कर सकते हैं फॉर मोर अपडेट्स। हम वहाँ पे डेली Technical Analysis स्टॉक की पोस्ट करते हैं, Nifty Bank Nifty की वीडियो पोस्ट करते हैं, वहाँ पे आप जाके हमें ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching this video, thank you guys.